हेलो फ्रेंड्स, मैं विनायक तिंगलू आप सबका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel smart learning Vinayak Tinglu में। अगर आपको मेरी बनाई वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। मेरी जो लास्ट वीडियो थी वो google chrome के फीचर्स के बारे में थी कि google chrome के अंदर ऐसे कौन से फीचर्स हैं जो आपके दूसरे ब्राउजर्स में आपको नहीं मिलेंगे। पर जो मेरी आज की वीडियो है, जैसा कि मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में बताया था, वो google chrome के ट्रिक्स पे रहेगी। तो चलिए अपनी आज की वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आप सबसे ये कहना चाहूँगा कि आप अपनी वीडियो को स्किप ना किया करें। ऐसा करने से आप उसको कम्प्लीटली या क्लियरली नहीं समझ पाते। आगे आपकी मर्जी है, जैसा आपको ठीक लगे आप करें। तो चलिए अपनी आज की वीडियो शुरू करते हैं।
जैसा कि हम अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पर आ चुके हैं, मैं यहाँ पे google chrome को ओपन कर लेता हूँ। एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे दो टैब खोल लेता हूँ। एक में मैं यूट्यूब को ओपन कर लेता हूँ और जो दूसरी टैब है उसको ओपन करने के लिए मैं इस प्लस का साइन का यूज़ नहीं करूँगा। मैं पूरी प्रोसेस में माउस का यूज़ नहीं करने वाला हूँ। मैं सिंपली कंट्रोल प्लस टी को प्रेस करूँगा, जो कि न्यू टैब का शॉर्टकट है। और आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे फेसबुक को ले लेता हूँ। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं, एक फेसबुक की टैब से मैं जंप होकर यूट्यूब की टैब पर आ चुका हूँ, वो भी माउस की मदद के बगैर। ये मैंने कैसे किया है मैं आपको आगे बताऊंगा। अभी मैं यूट्यूब पे आ चुका हूँ और जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ हम पहले वो सीखते हैं। लास्ट नाइट को मैंने ये सेम वीडियो अपलोड की थी यूट्यूब पे, तो मुझे एक एरर आ गया था, मुझे कॉपीराइट का क्लेम आ गया था। तो वो क्यों आया था मैं आपके साथ वो शेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे उसके बारे में नहीं पता था, तो मैं आपके साथ भी वो शेयर करना चाहता हूँ। मैंने क्या किया था, मैंने ये जो फीचर google chrome का मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, मैंने उसके लिए इस वीडियो को चूज़ किया था। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं इसको प्ले नहीं करूँगा, नहीं तो वो फिर से कॉपीराइट का क्लेम मुझ पर कर देंगे। मैंने सिंपली इस गाने को सिलेक्ट किया था, चूज़ किया था उसके उस फीचर को दिखाने के लिए, तो उन्होंने कॉपीराइट का क्लेम लगा दिया था। तो इस बार मैं अपना ही चैनल इसमें ओपन करूँगा। इसमें मैं सिंपली अपना नाम लिखूंगा और एंटर प्रेस कर दूंगा, तो मेरी चैनल मेरे सामने आ जाएगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। और ये सब मेरी वीडियोज़ हैं। तो मान लीजिए इसमें मैं कोई भी एक वीडियो ओपन कर लेता हूँ आपको दिखाने के लिए, जस्ट लाइक इसको ही ले लेते हैं। गूगल पे जाने के बाद में जैसे मान लीजिए मैं इस लाइन को कॉपी कर लेता हूँ, मैं इसके लिए कंट्रोल सी करूँगा। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने ये वीडियो प्ले कर दी है। और अगर मैं फिर से बैक करना चाहता हूँ तो मुझे सिंपली यहाँ पे जाके क्लिक करना पड़ेगा, जो आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जिसको कि बैक एरो कहते हैं, और ये forward and this is one is back. पर मैं चाहता हूँ कि मैं माउस का यूज़ किए बगैर ये सारी जितना भी काम है मैं करूँ। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं सिंपली ऑल्ट की को प्रेस करता हुआ जो आपके डायरेक्शन कीज़ होती हैं, जो top bottom left and right होती है, उन डायरेक्शन कीज़ में से दो कीज़ का मैं यूज़ करूँगा। एक लेफ्ट की जिसको बैक की भी कह सकते हैं और एक राइट की जिसको फॉरवर्ड की भी कह सकते हैं। तो मैं ऑल्ट की को प्रेस करता हुआ बैक की को जब प्रेस करूँगा तो आप देखेंगे कि मैं वन स्टेप बैक बैक आ गया हूँ। मैं फिर से प्रेस करूँगा तो आप देखेंगे मैं होम पे आ गया हूँ, जैसा आप देख सकते हैं, वो भी बिना माउस की मदद से। और अगर मुझे फिर उसी वीडियो पे जाना होगा, उस वीडियो पे जाने का मेरा मतलब यह है कि मुझे फिर से आगे जाना है, फॉरवर्ड जाना है, तो मैं सिंपली ऑल्ट की को प्रेस करता हुआ राइट की, राइट की ना मतलब फॉरवर्ड की को प्रेस करूंगा। जैसा कि आपको शॉर्टकट मेरे दिख भी रहा होगा डिस्प्ले पे, जब मैं की को प्रेस करता हूँ तो आपको शॉर्टकट दिख भी रहे होंगे। मैं जैसे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे मैं फिर आगे आ गया। मैं फिर से एक बार दबाऊंगा तो मैं उसी वीडियो पे फिर से आ गया। गूगल पे जाने के बाद में जैसे मान लीजिए मैं इस लाइन को कॉपी, जैसा कि आप देख सकते हैं। I hope आपको मेरी ये बात समझ आ गई होगी। आगे बढ़ते हुए मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, एक तो आपको ये टैब्स शो हो रही है, जितनी भी टैब्स आपकी हैं, यहाँ क्लोज का साइन, मैक्सिमाइज का, रिस्टोर का, सारे साइंस आपको शो हो रहे हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि ये आपको शो ना हो, बिल्कुल भी शो आपको ना हो, आप फुल स्क्रीन पे यूट्यूब देखना चाहते हैं, यूट्यूब क्या कोई कोई भी अगर आपके पास है, फेसबुक है, यूट्यूब है, या कोई भी साइट आपने खोली हुई है और उसको आप अपने फुल स्क्रीन पे देखना चाहते हैं, तो उसकी शॉर्टकट की होती है एफ एलेवन। एफ एलेवन को जैसे आप प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे आपकी जितनी भी स्क्रीन होगी उस पर वही साइट खुलेगी जो है, उसमें आपका एड्रेस बार से लेके बुक मार्क बार जो है वो तक नहीं शो हो रही, ना ही कुछ टास्क बार शो हो रहा है, कुछ नहीं शो हो रहा, सिर्फ आपकी जो वेबसाइट है वो आपको सामने शो होकर आ चुकी है। अगर आपको इसे एग्जिट करना है फुल स्क्रीन को, आपने सिंपली एफ इलेवन को फिर से प्रेस करना है, जैसा कि आपने देखा। I hope आप ये मेरी बात समझ गए होंगे। मान लीजिए मैं एक न्यू टैब खोल लेता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे मैं कोई साइट खोलता हूँ, जस्ट लाइक hippo डॉट कॉम। जैसे मैं इस पर एंटर प्रेस करता हूँ, अगर मैं साथ में इस पर एस्केप दबा दूंगा तो आप देखेंगे कि मेरी जो साइट जो प्रोसेस में थी, जो ओपन होने वाली थी, वो लोडिंग रुक गई है, वो स्टॉप हो चुकी है, या आप सिंपल अक्षर में कहें तो फ्रीज हो गई है। तो एस्केप की, की मदद से आप उसको स्टॉप या फ्रीज कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि साइट ना खुले। एक छोटा सा ये एक फीचर है, मोस्टली यूज़ नहीं होता, पर कहीं कहीं बार हो जाता है। जैसे कि आप कोई ऐसी साइट ओपन कर रहे हैं जो आपकी पर्सनल है, अचानक से आपके सामने कोई आ गया और आपको, अब आप ऐसा तो नहीं है कि पूरे ब्राउज़र को यहाँ से क्लोज़ कर देंगे या तो इसी टैब को क्लोज़ कर देंगे, यार आप पता नहीं कहाँ कहाँ से घूम घूम के उस पेज पे पहुँचे होंगे, आप क्लोज़ तो नहीं कर सकते ना। सिंपली एस्केप की को प्रेस कर दीजिए, आपकी लोडिंग रुक जाएगी। ये परमानेंट नहीं रुकती है, टेम्परेरी होती है। अगर आपने इसको फिर से आगे फर्दर आगे बढ़ाना है, फॉरवर्ड करना है, तो सिंपली आपने एफ आई की को प्रेस करना है, जो कि रिफ्रेश का रिफ्रेश के लिए होता है। जैसे आप इस पर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे आपकी साइट आपके सामने ओपन होकर आ जाएगी। मेरे साइट, मेरे ख्याल से मैंने जो साइट है वो गलत भरी है, मैं इसको चेक कर लेता हूँ। इसके लिए हम सबसे पहले इसमें गूगल लिखते हैं।
File hippo dot com exactly ये साइट है फाइल हिप्पो डॉट कॉम, मुझे ये खोलनी थी। तो मैं आपको फिर से एक बार करके दिखा देता हूँ। इसके मैं यूआरएल को कॉपी कर लेता हूँ, क्लोज़ करता हूँ, सिंपली कंट्रोल टी प्रेस करता हूँ, इसको पेस्ट करता हूँ और एंटर प्रेस करता हूँ। साथ ही मैं एस्केप, ये बहुत फास्ट हो गया, मेरे इंटरनेट की स्पीड बहुत ज़्यादा है। मैं कोई और साइट खोलने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे अगर हम खोल लेते हैं टी सीरीज़ डॉट कॉम है ना, हाँ इसमें टी सीरीज़ खोल लेते हैं यहाँ पे। देखिए जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, मैं सिंपली एस्केप प्रेस करूँगा तो आप देखेंगे ये साइट यहाँ पे रुक गई, आगे प्रोसेस नहीं करेगी, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। फाइल हिप्पो साइट पे लोग इतना नहीं विजिट करते होंगे, दैट्स वाई वो बहुत ही ईजिली मेरे से खुल गई। जो टी सीरीज़ है इस पर बहुत लोगों का आना जाना रहता है, वो इस साइट पे विजिट करते रहते हैं। तो जितना ज़्यादा आप किसी साइट पे विजिट करते हैं वो उतनी ही स्लो होती है। इसका ये मतलब नहीं होता कि आपका इंटरनेट स्लो है। देखिए मैंने हिप्पो पे करने की कोशिश की, नहीं हुआ, पर मैंने टी सीरीज़ पे किया, बहुत ही आसानी से हो गया, क्योंकि इस टी सीरीज़ पे लोग विजिट करते होंगे, मोस्टली लोग इसको जानते हैं और उस पर विजिट करते हैं, जबकि हिप्पो पे नहीं करते। अब जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी ये जो साइट है ये लोडिंग रुक गई है, इसकी आप कह सकते हो फ्रीज हो गई है। इसको कंटिन्यू करने के लिए मैं सिंपली एफ आई की को प्रेस करूँगा तो आप देखेंगे मेरी ये साइट मेरे सामने खुलकर आ जाएगी, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। आई होप आप मेरी ये बात भी समझ गए होंगे। अब मान लीजिए मैं एक, मुझे इन तीनों में से पहले वाले टैब पे जाना है तो मैं माउस की मदद से जाऊंगा, पर मैं आपको जैसे बता रहा हूँ कि मैं shortcut keys का यूज़ करूंगा। तो first tab, second tab and third tab, ये तीन टैब है। फर्स्ट टैब पे जाने के लिए मैं कंट्रोल वन प्रेस करूंगा तो मैं डायरेक्ट यूट्यूब पे आ जाऊंगा। अगर मुझे सेकंड वन पे जाना होगा तो कंट्रोल टू, और अगर तीसरे पे जाना है तो कंट्रोल थ्री। अब मान लीजिए आप वन टू थ्री के हिसाब से नहीं जाना चाहते, आप first one and last one पे जाना चाहते हैं, तो कंट्रोल वन हमेशा फर्स्ट वन का रहता है। और जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे सामने सिर्फ तीन टैब खुली हैं, पर जो लास्ट टैब की जो शॉर्टकट की है वो है कंट्रोल नाइन। जैसे मैं कंट्रोल नाइन की प्रेस करूंगा तो आप देखेंगे ये लास्ट वाली जो टैब है उस पर आ गया है। आगे बढ़ते हुए मैं आपको बताऊंगा, मान लीजिए मुझे जंप करते हुए जाना है, मुझे control one, control two, control three ऐसे नहीं प्रेस करना है। अब मेरे पास मान लीजिए आठ, आठ खुल चुकी है, आठ टैबें खुली हुई हैं। अब मैं क्या one two three four five six seven eight ऐसे ऐसे देखूंगा कि मेरा सातवें नंबर पे कौन सी टैब है, छठे नंबर पे कौन सी टैब है। उसके लिए हम सिंपली कंट्रोल की को प्रेस करते हुए पेज अप या पेज डाउन को यूज़ करेंगे।
The time is 7 o'clock a.m.
तो मैं आपसे ये कह रहा था कि उस वक्त हम एक टैब से दूसरे टैब पे जंप करने के लिए पेज या पेज डाउन का यूज़ करेंगे। इसके लिए आपने सिंपली कंट्रोल की को प्रेस करना। अगर मैं पेज डाउन पे प्रेस करता हूँ तो आप देखेंगे ये पहले यूट्यूब पे आ गया। मैं फिर से कंट्रोल की को दबाते हुए उसको रिलीज़ नहीं करूँगा, फिर फिर पेज डाउन को प्रेस करूँगा तो मैं फेसबुक पे आ गया, फिर मैं टी सीरीज़ पे आ गया। और अगर आपने बैक फेसबुक पे जाना है तो आप पेज अप को प्रेस करेंगे। देखिए ये फिर फेस फेसबुक पे आ गया, फिर यूट्यूब पे आ गया। तो आई होप आप मेरी ये बात भी समझ गए होंगे। अब मान लीजिए कि मैंने अपनी साइट, जो मेरा ये जो व्यू है यूट्यूब का, मैं इसको थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे मैंने इसका साइज़ बड़ा कर दिया, जैसा आपको दिख रहा होगा। मैं थोड़ा और बड़ा कर देता हूँ। अब मैं चाहता हूँ कि मैं इसको फिर से अपने हंड्रेड परसेंट पे ले आऊँ, जो इसका डिफ़ॉल्ट है, तो उसको कैसे मैं उसकी स्क्रीन पे हंड्रेड परसेंट रेशियो पे कैसे ले आऊँ कि ये मेरे स्क्रीन पे प्रॉपर फिट होके आ जाए। तो उसकी जो शॉर्टकट की होती है वो होती है कंट्रोल प्लस ज़ीरो। हाँ, जैसे आपने एक टैब से दूसरे टैब के लिए वन टू थ्री मैंने बताया आपको, वैसे ही आपको हंड्रेड परसेंट रेशियो लाने के लिए सिंपली कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ज़ीरो प्रेस करना है। तो आप देखेंगे ये हंड्रेड परसेंट जितने भी इसका जो बाय डिफ़ॉल्ट होगा वो वैसे सेट होकर आ जाएगा। आपको स्क्रॉलिंग करने की ज़रूरत नहीं है कि मैं स्क्रॉल करके इसको बराबर लाऊंगा। आगे बढ़ते हुए मैं आपको ये बताऊंगा, जैसे कि मोस्टली लोग जानते हैं पर प्रॉपर यूज़ इसका नहीं करते। मैं कोई साइट खोल लेता हूँ, जैसे कि गूगल ही खोल लेता हूँ, गूगल नहीं खुल चुका है, कोई साइट खोल लेता हूँ, जैसे कि W W E, W W E खोल लेता हूँ। तो मुझे इसके आगे डॉट कॉम लिखने की ज़रूरत नहीं है। जितनी भी साइट्स, ये बात को थोड़ा ध्यान से समझिएगा, जितनी भी साइट्स जो डॉट कॉम से ख़त्म होती है उसमें ये जो ये ट्रिक है ये यूज़ होगी, ये शॉर्टकट की उसमें यूज़ होगी। अगर किसी में को या डॉट इन या डॉट निक यूज़ होती है तो उसमें ये वाली शॉर्टकट की आपकी यूज़ नहीं होगी। सिंपली जैसे W W E dot com है तो उसमें हम ये यूज़ कर सकते हैं, इसलिए मैंने इसकी एग्जांपल ले लिया है। आपने सिंपली कंट्रोल की को प्रेस करते हुए एंटर दबाना है तो आप देखेंगे डॉट कॉम इसने खुद से ही लगा दिया है और आपकी वेबसाइट आपके सामने ओपन हो रही है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। ओके, आगे बढ़ते हुए मान लीजिए आपने बहुत सारी ब्राउजिंग कर ली और आपकी हिस्ट्री सेव होती जा रही है। अब आप उस हिस्ट्री को डिलीट करना चाहते हैं तो आप माउस की मदद से इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करके ये हिस्ट्री पे जाएंगे। हिस्ट्री से आप देखिए जो हमने किया है वो सब आपको यहाँ शो हो रहा है, जिसको डिलीट करना है कर सकते हैं। पर मैं आपको इसका सबसे सिंपल तरीका बताना चाहूँगा। आपको इसके लिए क्या करना है, आपने सिंपली अपने पीसी से control key plus shift key plus del को प्रेस करना है, control key plus shift key plus delete. तो आपके सामने आपकी जितनी भी ब्राउजिंग हिस्ट्री है, जैसे कि आप ये देख सकते हैं, वो आ जाएगी। आपको सिंपली यहाँ पे क्लियर करना है, जिसमें आपके कैच, कुकी और ब्राउजिंग हिस्ट्री सब डिलीट हो जाती है। या आप चाहे तो टाइम रेंज लास्ट आवर का करना चाहते हैं, ऑल टाइम का करना चाहते हैं, four week, seven days, twenty four hours, जो भी आपको चाहे उसको डिलीट कर सकते हैं। आई होप आप ये भी समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हुए मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, आप इसको नोटिस कीजिए, जो apps, mail, Gmail, YouTube, maps, Facebook, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। अब मैं चाहता हूँ कि ये जो चीज़ है ये हाइड हो जाए। आपको सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा, इसको बुकमार्क बार कहते हैं। बुक मार्क जो होते हैं आपके, उसका बार जो है, आप जितने भी बुक मार्क सेव करेंगे वो यहाँ पे आपको दिखते जाएंगे। इसको बुक मार्क बार कहते हैं। तो आपने सिंपली क्या की प्रेस करनी है कि हाइड हो जाए, उसके लिए आपने करना है control plus shift plus B. तो आप देखेंगे वो हाइड होगी। आपकी जो बुक मार्क बार है वो हाइड हो गई है। इसको वापस लाने के लिए आपने सिंपली अनहाइड करने के लिए control key plus shift key plus B को प्रेस करना है, तो वो फिर से आपके सामने आ जाएगी, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। अब बात यहाँ पे ये आती है, आप और कोई बुक मार्क ऐड करना चाहते हो तो कैसे करेंगे। जैसे कि मेरे सामने डब्ल्यू डब्ल्यू की साइट है, मैं सिंपली अपने पीसी या लैपटॉप के कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस डी को प्रेस करूँगा तो आप देख सकते हैं मेरे सामने बुक मार्क आ चुकी है। मैंने सिंपली यहाँ पे डन करना है। मैं जैसे इस पर डन करूँगा तो आप देखेंगे मेरे सामने देखिए बुक मार्क यहाँ भी ऐड हो चुका है। तो I hope आप मेरी ये बात भी समझ गए होंगे। अब मैं चाहता हूँ कि मैं अपने बुक मार्क में थोड़ा बहुत कस्टमाइज़ करना चाहता हूँ। कस्टमाइज इन द सेंस मैं कुछ डिलीट करना चाहता हूँ, कुछ ऐड करना चाहता हूँ। ऐड करने का तरीका तो मैंने आपको बता दिया, अब डिलीट कैसे करना है मैं आपको वो बताता हूँ। आपने सिंपली अपने पीसी या लैपटॉप के कीबोर्ड से control key plus shift key plus O को प्रेस करना है, कंट्रोल की शिफ्ट की और ओ, तो आपके सामने आपके बुक मार्क जितने भी हैं बुक मार्क बार में वो आ जाएंगे। अब मैं जैसे चाहता हूँ कि मैं इधर से डब्ल्यू डब्ल्यू नेक्सस को हटाना चाहता हूँ, मैं सिंपली इधर क्लिक करूँगा और यहाँ पे डिलीट पे प्रेस कर दूंगा। तो आप देखेंगे W W Nexus result photos and video official site W W deleted. Undo, अगर आप अंडू पे क्लिक करेंगे तो वो फिर से आ जाएगी, तो मुझे नहीं चाहिए तो मैं इसको बंद कर देता हूँ। आप देखेंगे डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ से हट चुकी है। I hope आप मेरी ये बात भी समझ गए होंगे। अगर आप कोई चीज़ डाउनलोड कर लेते हैं, कोई इमेजेस, कोई वीडियो, कोई भी चीज़ डाउनलोड कर लेते हैं और आप चाहते हैं कि मैं देखूं, मैं उधर जाऊं कि मेरी कितनी प्रोसेस हो चुकी है, तो मैंने कितना, मेरी डाउनलोडिंग की प्रोसेस स्पीड प्रोसेस कितनी हो चुकी है, मैंने कितना डाउनलोड कर लिया और कितना रह गया, तो आप इन थ्री डॉट्स पे फिर जाके यहाँ से डाउनलोड्स पे जाएंगे तो आपको दिख जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। मैंने नहीं रखी है पर आप यहाँ पढ़ सकते हैं, डाउनलोड्स आपके यहाँ दिख जाएंगे। पर उसकी शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस जे, जैसे आप कंट्रोल प्लस जे को प्रेस करेंगे वो आपके सामने आ जाएगा, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। आगे बढ़ते हुए मैं आपको ये बताना चाहूँगा, अगर आप चाहते हैं कि आप अपने सर्च बार में जाए, सर्च बार इन द मतलब यूआरएल, मैं एड्रेस बार की बात कर रहा हूँ, सर्च बार की नहीं एड्रेस बार की, ये मैं इसकी बात कर रहा हूँ एड्रेस बार की। आपको यहाँ जाने के लिए सिंपली अपने माउस की मदद लेनी पड़ेगी, जैसा कि मैंने पहले ही बोला आप माउस नहीं ले जा सकते, तो आप वहाँ जाने के लिए क्या कर सकते हैं, तो मैं आपको बताना चाहूँगा।
अरे मैं आपको बताना चाहूँगा, आपने सिंपली अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एल को प्रेस करना है, तो आप डायरेक्ट देखिए अपने एड्रेस बार में आ चुके हैं, जहाँ पे आपको अपने यूट्यूब का यूआरएल दिख रहा है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। आई होप आप मेरी बात समझ रहे हैं। अगर समझ रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर आपको मेरी बनाई वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। जो मेरी नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वो बहुत ही खास होने वाली है और उसमें मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आप अपने मेल आईडी से कितना डेटा मेल कर सकते हैं किसी और को, कितना कर सकते हैं। मैं अगर आपसे ये कहूँ कि मैं 10 जीबी तक कर सकता हूँ, क्या आप बिलीव करेंगे? 10 जीबी का डेटा मैं मेल में सेंड कर सकता हूँ। अगर आप चाहते हैं, उसको जानना चाहते हैं कि आप क्यूरियस हैं उसको जानने के लिए कि क्या सच में 10 जीबी का डेटा हम मेल में किसी को सेंड कर सकते हैं, तो मेरी नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा। उसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप 10 जीबी का डेटा कैसे किसी को मेल कर सकते हैं। साथ ही साथ में मैं आपको कुछ और फीचर्स के बारे में बताऊंगा chrome की। अब वो आई होप आपको अच्छी लगेगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल के साथ जुड़े रहे। तो जो लोग नहीं लाइक सब्सक्राइब कर रहे हैं तो मैं फिर उनसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Thanks for watching the video.